Meter से Distribution Board तक कितने Sq.mm का हमें Wire लगाना चाहिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, क्योंकि सबसे पहले हम Meter से Distribution Board तक जो Wire लगाते हैं मेन एमसीबी तक, वो बहुत मायने रखता है। तो मान लीजिए कि बहुत ही सिंपल घर है, हैवी लोड वाले अप्लायंसेस नहीं है, जैसे कि दो fan है, एक tv है, एक refrigerator चलता है और कुछ lights जलते हैं, तो लगभग इनका जो पावर कंजम्पशन है वो 500 वाट तक हो जाता है। तो और एक्स्ट्रा 500 वाट हम लेके चलते हैं, फ्यूचर में कुछ और जोड़ सकते हैं। तो इस घर का जो टोटल electrical लोड है वो 1000 वाट हो जाता है। ओके, तो 1000 को जब हम एम्पियर में कन्वर्ट करते हैं तो लगभग अप्रोक्स 6 एम्पियर हो जाता है। ओके दोस्तों, तो हमें Meter से लेके Distribution Board तक, मेन एमसीबी तक जो Wire का यूज़ करना है, हमें 2.5 Sq.mm का Wire यूज़ करना है। ओके, और जो ये Wire है आपको बंडल खरीदने की ज़रूरत नहीं है, आप 3-4 Meter खरीद सकते हैं, वही 40-50 रुपये Meter होगा, तो आपका 200-250 में काम पूरा हो जाएगा। तो आपको Meter से लेके Distribution Board तक 2.5 Sq.mm का Wire यूज़ करना है। ओके, क्योंकि जो ये Wire है 20 एम्पियर तक करंट कैरी कर सकता है, वाटेज में कहे तो 4000 वाट तक का लोड ये कैरी कर सकता है ये Wire. ओके, अब बात आता है कि मेन सर्किट ब्रेकर कौन सा यूज़ करें। अगर आपके पास थोड़ा बजट है तो आप मेन स्विच का यूज़ कर सकते हैं, 16 एम्पियर का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर वो नहीं मिल रहा है तो आप 32 एम्पियर का भी यूज़ कर सकते हैं। ओके, और इसका प्राइस लगभग 700 से 800 रुपया हो सकता है मार्केट में। अगर होलसेल में जाएंगे तो आपको 450 से 500 के अंदर भी मेन स्विच मिल जाएगा। ओके, जो मेन स्विच होता है उसमें आपको दो टर्मिनल्स देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि उसके अंदर दो फ्यूज़ लगे होते हैं, एक न्यूट्रल के लिए और एक फेस के लिए। ओके, अगर आप इससे भी लो बजट में जाना चाहते हैं तो आप सिंगल किटकेट फ्यूज़ लगा सकते हैं। जो Meter से फेस Wire निकलता है उसको आपको किटकेट फ्यूज़ से कनेक्ट करना होगा, और जो Meter से न्यूट्रल Wire निकलता है उसको न्यूट्रल के लोड के साथ आपको डायरेक्ट कनेक्शन देना होगा। ओके, आपके घर में जो स्विच बोर्ड लगा हुआ है उसको आप 1.5 Sq.mm के Wire से वायरिंग कीजिए। Fan के लिए 1 Sq.mm का Wire का यूज़ कीजिए और lights के लिए भी 1 Sq.mm का Wire का यूज़ कीजिएगा। ओके, जो lights हैं आप उसके लिए 0.75 Sq.mm का Wire का भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। वैसे तो लोग अभी 1 Sq.mm का Wire का यूज़ करते हैं, लेकिन पहले पहले 0.75 Sq.mm का Wire का भी यूज़ किया जाता है, साथ ही साथ 0.5 Sq.mm का भी Wire का यूज़ किया जाता था। ओके, आपका जो घर का electrical लोड है वो बहुत ही कम है, तो आप इस तरह से भी बहुत ही आसानी से वायरिंग कर सकते हैं कम खर्च में। ओके, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, सिर्फ आपको इतना ध्यान रखना है कि जो आपका वायरिंग है बहुत अच्छी तरीके से किया जाए। ओके।